तो गाईज आज चाइनीज स्मार्टफोन कमपणी इन्फिनिक्स ने अपने दो नए डिवाइसेज इन्फिनिक्स नोट एट और नोट एट आई स्मार्टफोन को ग्लोबली लाँच कर दिया है दोनों ही स्मार्टफोन में मीडिया टेक हीलियो, G80 चिपसेट और 5200 mAh की बैटरी के साथ ही कई और खास फीचर्स देखने को मिलते हैं कमपणी ने अभी इन डिवाइसेज की प्राइस को दो नाउस नहीं किया है लेकिन इनफिरिक्स नोट 8 की प्राइस 200 US डॉलर्स यानी करीब 14,700 इंडियन रुपीज और वहीं इनफिरिक्स नोट 8i की प्राइस 170 US डॉलर्स यानी लगबग 12,700 इंडियन रुपीज के आस पास रखी जा सकती है इस स्पेसिफिकेशन की बात के तो इन्फिरिक्स Note 8 में 6.95 इंचेस का एक HD प्लस LCD डिस्प्ले पैनल डूल पंचोल कट आउट के साथ देखने को मिलता है दूसरी तरफ इन्फिरिक्स Note 8i में 6.78 इंचेस का एक HD प्लस डिस्प्ले सिंगल पंचोल कट आउट के साथ दिया गया है दोनों ही स्मार्टफोन मेडिया टेक हीलियो G80 चिप सेट पर रन करते हैं और इन्फिरिक्स Note 8 में 6GB RAM के साथ 128GB की इंटर्नल स्टोरेज देखने को मिलती है वही Note 8i को 4GB RAM प्लस 64GB स्टोरेज, 4GB RAM प्लस 128GB स्टोरेज और 6GB RAM प्लस 128GB स्टोरेज आप्शन्स में पेश किया गया है साथ ही इसके इंटर्नल स्टोरेज को यूजर्स MicroSD Card की मदद से 2TB तक एक्सपैंड कर सकते हैं कैमरा सेक्शन की बात करें तो इन्फिरिक्स Note 8 के बैक पैनल में 64MP का प्रामरी सेंसर वही Note 8i में 48MP का में कैमरा सेंसर देखने को मिलता है इसके अलावा 2MP का मेक्रो शूटर, 2MP का डेप्थ सेंसर और एक AI लेंस इन में दिया गया है वही फ्रंट की साइड इन फिलिक्स Note 8 के डूल पंच होल कट आउट में 16MP का में सेंसर और एक पोर्ट्रेट कैमरा लेंस मिलता है वही दूसरी तरफ Note 8i के फ्रंट में 8MP का सिंगल कैमरा पंच होल कट आउट में दिया गया है पावर बैक अप के लिए दोनों स्मार्टफोंस में 5200MH की बैटरी, 18W फास्ट चारजिंग और USB Type-C सपोर्ट के साथ देखने को मिलती है साथ ही सिक्यूर्टी के लिए साइड माउंटेट फिंगर्प्रिंट सेंसरीन में दिया गया है हाला कि अगर ये इसी प्राइस रेंज के आसपास इंडियन मार्किट में देखने को मिलेंगे तो इस से अच्छे आप्शन जैसे की लियल मिनार्जो 20 प्रो और पोको M2 प्रो स्मार्टफोंस को आप कंसीडर कर सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकन दबाने के बाद इस वीडियो को लाइक भी कर दीजे